हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू जीनेस अकेडमी फर्स जो लाए के कुईज का सोलुशन देखिए फर्स्ट वेशन दिया है आपके पास यह कहा है कि यह विल बी इमाजनरी इफ थीटा इकोल्स तो वट तो सबसे पहले आपको क्या करना है जो गीवन इक्वेशन है उसको हम 1 माइनष्बी माइनश दिया थीटा साइनधी इड्सि आगा साहीन थीटा मैंड़ए मत्तीप्लाइ अगे में अग्यचता है तो थीरीग्कर सिकर्या साइन-फ्लस नेता सांसिता थीरए Ayanna-103 सिंङर थीटर similarly नीचे भी a plus b a minus b का whole square a square minus b square यह हो गया तो हमें पता ही यह add हो जाएगा 3 और यहां पर iota square था iota square कितना होता है minus 1 तो यहां इसको एक साथ लिख लेते हैं क्योंकि यह है real parts और यह दोनों add कर लो यह हो गया 8 iota sin theta over में यहां भी मिने अलग-अलग कर लेते क्योंकि इतना बन जाएगा 1 plus 4 sin square theta और same इसको भी इसके साथ भी लिख लो 1 plus 4 sin square theta मैंने imaginary parts और real parts अलग कर लिए according to question कि यह जो होना चिये purely imaginary for this real of z क्या होगा आपका 0 होगा that means 3 minus 4 sin square theta over 1 plus 4 sin square theta equal to 0 तो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 3 minus 4 sin square theta equal to 0 that means sin square theta equal to 3 by 4 that means sin theta equal to root 3 by 2 and we know that यह pi by 3 होता है sin theta equal to pi by 3 तो हमें क्या पता है हमें पता है कि if sin theta equal to sin alpha then theta की value क्या होती है n pi plus minus alpha तो theta कितना है n pi plus minus alpha is pi by 3 तो final answer is this next है if x1z are in ap and x2z are in gp then x4z will be n dash तो पहला है x1z ap में है तो हमें पता है क्या करते है a2 minus a1 equal to a3 minus a2 करते है कि नहीं तो यह हो गया आपका 1 plus 1 2 और इधर हो गया z plus x that means z plus x is equal to 2 अब second आपके पास दिया है x2 and z are in gp यह gp है और यह किस में दिया था ap में दिया था तो gp के लिए क्या करते है a2 over a1 equal to a3 over a2 clear कितना हो जाएगा xz is equal to 4 यह आ गया gp में अब यह पूछाई यह किस में है तो सबसे पहले अगर मैं यह first ले लो यह second ले लो वैसे तो gp का आपको formulas ap gp आता ही है आपने check करना ap gp है या फिर hp है ठीक है अब अब आइस आप क्या कर लीजिए डिवाइड कर लीजिए second को first से तो यह क्या हो गया z x और यहाँ x plus z equal to 4 by 2 तो अगर यह ऐसे हो गया 2 इधर ले जाओ 2 xz z plus x या x plus z is equal to 4 अब देखिए यह आपका ap है hp है या जीपी है we know that if a b c are in hp ap के लिए तो हमें पता ही इसका double कर दो अगर यह ap में होता देखिए तो क्या हो जाता twice of ba plus c ऐसा तो कुछ भी नहीं बना ठीक है twice of कुछ नहीं बन रहा clear अब अगर यह ap में होता तो अगर यह a b c 3 terms है gp में होती तो b by c equal to c by b ऐसा भी b square equal to b by a b by a और c by b तो ऐसा भी कुछ नहीं आरा b square is equal to a c third हमारा होता है कि अगर हमारा कोई a b c अगर hp में है a b c in hp तो आपको formula पता होना चाहिए वह होता है middle term is equal to twice of a c over a plus c x 4 z यह पूछा है किसमें होगा अगर मैं hp में check करूं तो middle जो 4 है और twice of first and last मतलब 2xz और x plus a plus c यह देखिए यह मेरा solve हो चुका है तो यह किसमें है यह है आपका hp में next question is the roots of quadratic equations are tangent 30 and tangent 15 degree respectively find the value of this सबसे पहले आपको पता है sum of roots product of roots ठीक है तो sum of roots a के tangent 30 degree एक है 15 degree तो sum of root minus b by a और product of root tangent 30 degree tangent 15 degree equal to c by a c is q यह दिया है आपके पास आपको find out क्या करना है find out आपको करना है 2 plus q minus p यह values जो है इधर पूट कर लीजे 2 तो है यह है q कितना है आपका tangent 30 degree tangent 15 degree और minus का पहले ही है यह मतलब यह minus p तो यहां किया जाएगा plus minus p की value आपके पास है tangent 30 degree plus tangent 15 degree इसकी value कितनी होती है 1 तो answer कितना हैगा 3 लेकिन यह 1 कैसे होती है यह बता देती हूँ देखिए आपको पता है tangent 45 degree tangent 45 degree 1 होता है और अगर मैं उसको लिखू तो 30 plus 15 जो equal होता है देखिए पहले लिखी लेती हूँ tangent 30 plus 15 tangent A tangent B over 1 minus tangent A और tangent B इसमें क्या करेंगे हम अगर हमें पता है कि तो 45 भी बन रहा है 45 degree और 45 degree की जगा अगर मैं 1 लिख दू यहाँ पर तो यह 45 degree बन रहा है तो 45 degree की जगा क्या लिख दू 1 लिख दू और यह मैं ऐसे कर दू tangent 30 degree plus tangent 15 degree और 1 minus tangent 30 degree tangent 15 degree तो अगर आप इसको cross multiply करके shifting करेगे तो आपको क्या पता चलेगा 1 minus tangent 30 degree tangent 15 degree is equal to tangent 30 degree plus tangent 15 degree आप देखिए आप इस पूरे को इधर shift करिए तो आपका क्या बचेगा 1 तो यह पूरा क्या बन गया यही वाला बन गया तो जिसकी जगा क्या लिखना है आपको 1 लिखना है तो 1 प्लस 2 कितना आगे आपका 3 clear है next देखिए यह P है और यह Q दिया है और आपको P Q निकालना है बस यह तो simple ही था determinant करिए तो मैं यह ही कर लेते हूँ यह P into Q ठीक है first row को second column के साथ कर लेते हैं तो यह हो गया minus iota square next हो गया 0 next हो गया minus iota square और next करते हैं तो next होगा iota square 0 और minus minus plus iota square next हो गजाएगा आपका second row को 0 plus 0 plus iota square next हो जाएगा आपका 0 0 into iota minus iota into 0 and iota into minus iota and last third row minus minus plus iota square 0 and 0 next हो जाएगा minus iota square 0 and 0 clear तो यह हो गया आपका P Q P Q equal to solve करना है आपको पता है minus iota square कितना होता है minus 1 होता है तो यहाँ भी minus 1 ऐसे ही minus 1 यहाँ भी minus 1 यह इस तरह of minus 1 और यहाँ भी minus 1 यह minus of minus 1 iota square minus 1 और same here minus 1 तो जो आपका final answer होगा P Q की value हो जाएगी minus minus plus minus minus plus तो 2 हो गया ही और यह minus 1 minus 1 next minus 2 plus 1 और plus 1 तो आपका ही final answer 2 minus 2 minus 1 1 minus 1 and 1 last question देखिए एक triangle है जिसके vertices है आपके पास 00, 1160 and 91 और 0 ऐसा है यह वाल लेजिए ABC है A, B and C आपके पास एक line दी है Y is equal to KX cuts the triangle into two equal areas area यह equal areas है ठीक है इसके यह जो line है वो cut कर रही है इस triangle को दो equal area में then find the value of K आप सबसे पहले देखिए as the line divides the triangle ABC in equal area तो क्या हो जाएगा यह जो midpoint है AB का यह A है यह क्या B है तो यह midpoint of AB क्या हो जाएगा क्यों यह तो exact है ठीक है exact middle में है जो यह point होगा यहाँ पे clear तो यह हो जाएगा 91 plus 11 by 2 and 0 plus 60 by 2 that means यह हो गया 102 102 by 2 and 60 by 2 तो 102 by 2 हो गया 51 और दूसरा हो गया 30 तो 51 और 30 यह वाला point है 51 और 30 तो मुझे पता है कि जो point है वो लाई कर रहा है इस line पे तो क्या लिखूंगे मैं point lies on y is equal to kx तो मतलब यह x होगा यह y है तो इस line को भी क्या करेगा satisfy करेगा तो put करते है आपका y 30 है और x कितना है 51 है that means k is equal to 30 by 51 बस यही पूछा था main चीज था कि इनका equal area है तो यह midpoint हो गया तो इसके point निकालने थे midpoint formula से और यह जो point है वो इस line में ही लाई कर रहा है तो इसमें put कर देने थे clear है तो k की value निकल गी 30 over 51 आज के लिए इतना ही daily को इस attempt कीजिए और जिसने channel subscribe नहीं किया subscribe कर लिजिए thank you very much